आज हमारा उड़ीसा और पूरा हिंदुस्तान नहीं बल्कि सारा जहान जिन मर्ज़ ला इलाज से परेशान है, मुसीबतों में डूबा हुआ है, जिसे हम कोरोना कोरोना वायरस के नाम से जानते और पहचानते हैं। ये वो बला है जिसका कोई इलाज नहीं और जिसका कोई सलूशन नहीं है। लेकिन ऐसे माहौल में, ऐसे भयानक माहौल में हमारे हुकूमत ने कुछ बेहतर कदम उठाए हैं इससे बचने के लिए। तो हमारे हुकूमत ने कहा कि इसका इलाज सिर्फ और सिर्फ यही है कि आप अपने घरों में रहें और समाजी दूरियां बनाए रखें, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करें। और अगर हम इन्हीं तमाम चीज़ों पर, इन्हीं हुकूमत के आइन और कानून पर हम पाबंद रहेंगे, कायम व मकाम रहेंगे, तो यकीनन हम कामयाबी की दहलीज़ पर ज़रूर पहुँचेंगे। इससे हम एकदम ज़रूर शफायाब होते नज़र आएंगे। तमामी हज़रात से मेरी एक गुजारिश होगी और आखिरी गुजारिश होगी कि इस्लाम का मुक़द्दस महीना रमज़ान शरीफ जो हमारे करीब आने वाला है, पच्चीस तारीख से मेरे ख्याल से स्टार्ट हो जाएगा, उसकी शुरुआत हो जाएगी। इसलिए तमाम Sundargarh वासियों से, तमाम मुसलमानों से मेरी पुरज़ोर अपील होगी, गुजारिश होगी, मुखलिसाना गुजारिश होगी कि तमामी हज़रात अपने घरों में रहें और अपने घरों में रहकर नमाज़ों की पाबंदियाँ करें और घरों ही में तरावी का इंतज़ाम करें और घरों ही में रोज़े रखकर इस्लाम के सारा, सारे कवानीन पर अमल पैरा होने की कोशिश करें। घर से बाहर होने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि घरों में तरावी, नमाज, तस्बीह, तहलील, तमाम वज़ाइफ का विर्द और तमाम चीज़ों का आ, मामला अपने घरों में रखें। इंशाअल्लाह करम फरमाएगा अल्लाह और इस बला से सबको महफूज फरमाएगा।